नमस्कार दोस्तों ब्रेटाम को पिल सिक्का है स्वागत आपका सड़ियाई कि एजूकेशन टाटफॉर्म में आज Constitutional Amendment Series में हम बात करने जारे 33rd Amendment 1974 की जानेंगे exactly कि किस तरह से Member of Parliament और साथी साथ Member of Legislative Assemblies, Legislative Councils किया जो Resignation का Processors में Speaker के रोल को कैसे important किया गया जानेंगे exactly कि कैसे Article 101, Article 194 of the Constitution में कुछ changes लाएगा और इससे Speaker की जो Position है Resignation को लेके वो काफी जादा strong हो गई अगर आप राइस्टान Judicial Exam के preparation कर रहे हैं तो इसके courses आप हमारे हैं से परचेस कर सकते हैं इसके अलावा बाकी Judicial Courses भी हमारे पास available हैं आप बाकी Judicial Courses भी नीचे description में दे लिंक के थ्रूप परचेस कर सकते हैं साथ ही साथ आप मुझे फॉलो कर सकते हैं तेलिग्राम पे यहाँ पे आपको आपकी Courses 3 भी में हमें कुछ amendments करने के जरूत है आईडिया बस यह है कि House of Parliament में member of House of legislature of state में अगर resign करना है तो वो resignation किसको देते हैं अगर किसी MP को resign करना है किसी MLA को resign करना है तो वो अपना resignation देते हैं speaker को तो इससे हम एक fact यह भी बता चल गया कि MP MLA कैसे resign करते हैं उन्हों देखा हमने previous past में हमने recent past में हमने यह देखा कि कुछ ऐसे instances आये जहां पर coercive measures जो है वो use किये गए लेट से political parties जो है वो अपने या opposite या opposition के MPs को कही ही न कहीं defect करके ला रही थी कैसे defect कर रही थी उनको प्रेशराइज कर रही थी कि आप वहां से स्तीफा दो आप MP के पद से स्तीफा दो seat खाली करो ठीके तो इस तरह के कुछ ऐसे instances जो है वो पार्लेमेंट ने notice किये होंगे जो पहले से चलते आ रहे थे तो पार्लेमेंट निकाह की लेटस से कोई भी MP speaker के पास पहुंचता है कोई भी MLA speaker के पास पहुंचता है और कहता है कि मुझे स्तीफा देना है तो अब MLA या MP क्यों स्तीफा दे रहा है इसका reason भी यहां पर पता होना चाहिए speaker को तभी वो जो है उस resignation को accept करें अब कैसे पता चलेगा पता चलेगा the concept of free will speaker को पावर दी गई जिससे speaker को यह कहा गया कि आप जो है उस resignation के पीछे की free will जो है वो check कर सकते है ऐसा तो नहीं है जो resignation हो रहा है वो किसी coercive कारण से कराया जा रहा तो अगर यही का कि अगर हम इस तरह के mechanism को इस तरह से होते स्तीफों को check नहीं कर पाएंगे तो फिर Parliament का या legislative assembly का constitution के provisions के according function करने में तिक्कत आएगी इसलिए Parliament ने प्रपोस किया कि हमें कुछ changes लाने पड़ेंगे article 101 clause 3 में article 190 clause 3 में changes क्या है changes यह है कि जब भी आप अपना स्त आना पड़ेगा कि exactly resignation का reason क्या है चलिए वो तो बताते ही बताते हैं सबसे बड़ी बात है कि जो resignation accept होगा वो तब तक accept नहीं होगा जब तक speaker या chairman satisfied नहीं है कि inquiry करने के बाद कि यह जो resignation यह voluntary है और genuine है मतलब आज किसी member of parliament ने latest से आज की date में एक अपना resignation summit किया speaker उस resignation को immediately accept करने से मना कर देगे वो कहेंगे ठीक है आपने resignation summit कर दिया मुझे आप थोड़ा सा time दो मैं inquire करूँगा कि आपके पीछे का जो cause है आपके जो resignation submit करने का cause है वो free will है voluntary in nature है आप किसी coercion में आके इसको submit नहीं कर रहे है तो यह power जो है speaker को दी गई बाद में वैसे तो देखा जाए अभी सुप्रीम कोट इस पावर को मिस्यूज सुप्रीम कोट इस पावर को लेके चिंतित भी है इस पावर का मिस्यूज बहुत किया जाता है कि जब करनाटका की case में भी देखा गया था कि जब कॉंग्रेस की government थी और कॉंग्रेस की MPs अपना स्तीफा सामिट करना चाहते थे उससे कॉंग्रेस को यह डर था कि उनके रिजाइन करते ही 14 जो मिलेस रिजाइन करने जारे तो उससे सरकार जो है वहां की करनाटका की गिड़ जाएगी तो इसलिए क्या क्या करनाटका की speaker ने काफी लंबे समय तक उन स्तीफों को hold पर रखा अपने MPA में ले रिजाइन कर सकता है अपनी सीट से बाइटिंग अंडर हिस हांड अड्रेस तो चेर्में और स्पीकर आज दा केस में भी और अगर स्पीकर को लगता है कि रिजनेशन वालंटरी नहीं है जनुन नहीं है तो वो उस रिजनेशन को एकसेट करने से मना भी कर सकते हैं तो ऐसा एक स्टेट्मेंट आ गया है कि क्या स्पीकर MP MLA के रिजनेशन को मना कर सकते हैं एकसेट करने से तो बिल्कुल कर सकते हैं ये बात clear mention है 101 clause 3 B में clear शब्दों में लिखा हुआ है कि अगर speaker satisfied है तभी वो इस resignation को accept करेंगे अगर वो satisfied नहीं है उनको लगता है कि ये जो resignation है किसी coercion का नतीजा है तो फिर वो इसको accept करने से मना कर देंगे तो इसी तरह से similar changes किये गए आर्टिकल 190 में भी आर्टिकल 190 किसके लिए है ये legislative assembly के लिए है और legislative council जहां जहां पर applicable होगी वहां के लिए है तो याद रखिएगा 101 and 190 जो है वो यहां पर amend किया गया and accordingly changes जो है वो लाए गए तो यह दोनों amendments जो है यह दोनों जगे जो amendments है वो किये गए थे आपके 33rd amendment 1974 के द्वारा अब एक बर 101 आज की date में कैसा दिखता है क्या exactly उसका प्रारूप है देख लेते है वेकेशन अफ सीट की बात करता है कि सीट अगर वेकेट हो जाएगी तो कै कैसे वेकेंसी भरेगी या फिर कैसे वेकेंसी होगी देखो ना नो परसन शाल भी a member of both the houses of parliament ठीक है कोई भी member राज्यसभा लोगसभा दोनों का member नहीं हो सकता अगर वो राज्यसभा का member है और लोगसभा में election हो जाता है तो उसको अपनी राज्यसभा की seat immediately छोड़नी दूसरा है कि no person shall be a member of both the houses and house of legislature of state अगर वो किसी अगर कोई person MLA है तो उसको अपनी MLA की seat छोड़ के MP बनना पड़ेगा मतलब MP की seat accept करनी पड़ेगी कोई person MP है और उसका MLA में भी election जीच चुका है तो उसको एक जगे से resign करना पड़ेगा साथी साथ यह भी का है कि यहां पर revision किया गया amendment किया गया 3B में क्या है कि आप speaker को अगर आप MP में ले है या chairman को स्तीफा दे सकते हैं तेक है आप resign कर सकते हैं लेकिन आपका जो resignation है provided that in case of any resignation referred in sub clause B information received or otherwise after making such inquiry if the speaker chairman deems fit only then he will accept your resignation otherwise he has all the discretionary powers to not accept your resignation इतना ही जानना था हम इस amendment के बारे में आशा करता हूं समझ में आगया होगा देखिए हमारी सीरीज से amendments हम सीखी रहे हैं साथी जात यह भी देख रहे है कि constitution में कौन-कौन से अभी current provisions कैसे work करते हैं तो यहां से आपको कुछ और नए facts और statements जानने को मिले हों हम इतना हैंा.